सरकार ने किसानों के हिद को देखते हुए फैसला लिया है कि कोई भी बीज भंडार या कीटना शक्की दवा की दुकान बिना लाइसेंस के नहीं कोल सकेगा इस फैसले का बनारस की लोगों ने स्वागत किया बताय जा रहे कि लोगों को कृषी से समबंदित दुकानों को लाइसेंस दिया जाएगा क्रिशी रसायनों का कारोबार करने वाले व्यापारियों को 6 महिने की ट्रेनिंग दी गई है इसके बाद बिना डिगरी के लोगों का लाइसेंस निरस्त कर दिया जाएगा इस कदम से किसानों को सही दवाएं, बीच बोने की सही तक्नीकी संबंदित जानकारी भी प्राप्थ हो सकेगी बारनसी के दुकानदारों ने इस फैसले का समर्थन भी किया है